अभी हम यहाँ इसलिए खड़े क्योंकि हमारे साथ बहुत बड़ा कांड हुआ था। लकीली हम उससे निकल गए। क्या हुआ था आगे की कहानी में देखो, क्योंकि अब मैं वो आपको कल अपनी शक्ल सुधार के बताऊंगी। ज़रा चमत्कार ही हो गया, ऐसे चमत्कार नहीं होता है भैया।
राधे राधे। तो अभी छोटी सी क्लिप आपने देखी कि हम रात को इतनी परेशानी में बाहर कहीं खड़े हुए थे और किसी का इंतज़ार कर रहे थे। बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। एक्चुअली सीन कुछ हमारा मूवी जैसा ही सीन बन रहा था कि हम उसका इंतज़ार कर रहे हैं, वो आएगा कि नहीं आएगा। घबराहट भी थी मन में, लेकिन वो आया। अब वो कौन आया, कैसे आया, क्यों आया, क्या कारण था उसके आने का, तो वो मैं आपको अभी आगे की कहानी में बताती हूँ। लेकिन उससे पहले कि एक छोटी सी बात आप मेरी सुन लो कि सबसे पहले तो ना अपने भगवान पे, अपने उस पे विश्वास करना शुरू कर दो कि अगर कुछ हो रहा है तो अच्छा ही होगा, नहीं हो रहा है तो वो भी अच्छे के लिए ही नहीं हो रहा होगा। और मेरे साथ तो ऐसे बहुत से इंस्टांसेस हुए हैं जब मैं अपने भगवान पे ही विश्वास करके चीज़ें छोड़ देती हूँ। हर चीज़ तो बताने की नहीं होती है, लेकिन ये वाली बात स्पेशली बताने की है क्योंकि मुंबई एक ऐसी जगह है जहाँ पे लोग जब आते हैं छोटे शहरों से तो उनके मन में ना एक अजीब सा ही डर रहता है कि यार ये बहुत बड़ा शहर है, यहाँ पे अगर हम खो गए तो मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, चीज़ें खो गई तो, तो मिलना मुश्किल ही है। खो गई मतलब यहाँ पे ऐसे चोरी चोरी भी हो जाती हैं, खो भी जाती हैं, हाथों से भी गिर जाती हैं, कोई छीन भी ले कभी। लेकिन एक चीज़ और है, थोड़ा सा फ़र्क है। आ, मतलब मुंबई के लोग कंपैरेटिवली बहुत आ, मतलब इंसानियत जो है भरी हुई है लोगों में, ऐसा मैंने देखा है शुरुआत से। लेकिन ऐसा नहीं है कि चोरियां नहीं होती हैं, होती हैं, ठीक है। तो अभी स्टोरी ये सुनो कि सुबह सुबह कुछ साढ़े दस बजे के आसपास, दस बजे के आसपास हम लोग गए हॉस्पिटल मम्मी को लेके मैं। और मैंने मम्मी को पूछा, मैंने कहा मम्मी गाड़ी से चले अपनी स्कूटी से, मुझे ना ऐसा कोई लेडी ऐसे दोनों पाँव एक तरफ करके बैठ जाती है ना, तो मुझे नहीं चलानी आती गाड़ी। तो मैंने मम्मी को बोला, मैंने कहा मम्मी आप ना क्रॉस करके बैठ जाओ जैसे नॉर्मली सब लोग बैठते। तो मम्मी को थोड़े से चक्कर आ रहे थे, तो मम्मी ने बोला कि नहीं गाड़ी पे नहीं हो पाएगा, तू स्कूटी से मत चल, आ, अपन ऑटो से चलते। हम ऑटो से चले गए, डॉक्टर को दिखा लिया, हम वापस आए, ऑटो भी मिल गया। आ, ये मेरा वॉलेट है, ऑलमोस्ट इसी साइज़ का मेरा ये मोबाइल है जो लगा हुआ है सामने। मैंने अपने हाथ में ये पकड़ा हुआ है, हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ है और एक हाथ में दवाइयाँ भी हैं। ऑटो वाले को पैसे दिए और मैं उतर गई और इस हाथ से यहाँ से पता नहीं कब मेरा ये मोबाइल, यही मोबाइल स्लिप होके ऑटो में गिर गया। घर आ गई, खाना वाना बनाने लग गई, एक डेढ़ घंटा हो गया, मैंने अपने मोबाइल पर ध्यान भी नहीं दिया, ऐसे मैंने इसको ऐसे सोफे पे पटक दिया एंड I thought कि मैंने साथ में मोबाइल भी रख दिया। मेरे दिमाग में आया ही नहीं कि मेरे हाथ में मोबाइल था या नहीं, कहाँ गया, कुछ नहीं सोचा ही नहीं मैंने कि मोबाइल था। मैंने मतलब ऐसे दिमाग में बस सबकॉन्शियसली ये था कि हाँ हाथ में मोबाइल है और इसको मैंने सोफे पे डाल दिया। खाना बन गया, सब साफ सफाई हो गई, सब कुछ हो गया। उसके बाद मैंने सोचा चलो एक वीडियो बनाते, अपनी रील्स बनाते। I have started searching for my mobile, ढूंढ रही हूँ ढूंढ रही हूँ, नहीं मिल रहा। मीका को बोल रही हूँ बेटा मिस कॉल दे, बज नहीं रहा। मुझे लगा कि साइलेंट पे तो नहीं है। ओह, घबरा गई मैं कि भैया मेरा मोबाइल आखिर गया कहाँ। उसी ऑटो में गिर गया था एंड ऑटो में भी ऐसे गिरा कि वो शायद उसके किसी कॉर्नर में गिरा था यही मोबाइल। <laughs> अब जो ऑटो वाला था वो तो चल दिया। थोड़ा सा दूर जाके कोई भाई साहब जो हैं ऑटो में बैठे, उन्हें मेरा मोबाइल मिला। उन्होंने सोचा कि ऑटो वाले को दे दूँ क्या, उन्होंने मुझसे ये बोला। बात की जो कन्वर्सेशन मैं आपको बताऊंगी। उन्होंने ऑटो वाले को देना चाहा पहले तो, लेकिन फिर बाद में उनके मन में कुछ आया कि क्या पता यार ऑटो वाला बाद में जिसका ये मोबाइल है उसे दे ही ना। तो उन्होंने अपना मेरा मोबाइल वो लिए। तब तक बीच में मेरे हस्बैंड का एक मिस कॉल आया, तो मिस कॉल दिखता है ना मोबाइल में, तो उन्होंने शायद कैसे भी करके वो नंबर सेव कर लिया या माइंड में जैसे भी, उन्होंने फिर मेरे हस्बैंड को कॉल किया। उन्होंने मेरे हस्बैंड को कॉल किया। हमने हमने ट्राई किया बाद में, मतलब ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के बाद उनको जैसे ही मिला उन्होंने ट्राई किया, मेरे हस्बैंड को कॉल लगाया उनके फ़ोन से। तो मेरे हस्बैंड को बोलते हैं कि ये आपका कुछ मोबाइल खो गया है क्या? अब मेरे हस्बैंड को तो आइडिया भी नहीं कि मैं ऐसा कोई ब्लंडर करके आई हूँ। तो बोले नहीं मेरा मोबाइल तो नहीं है। बोले नहीं नहीं आपका नंबर तो आया है इस पर। अब मेरे हस्बैंड तो पचास लोगों को कॉल करते हैं दिन भर में, तो उन्होंने लगा नहीं मेरा मोबाइल नहीं है, he didn't bother, और उन्होंने रख दिया। फिर हमने मिस कॉल्स देना शुरू किया हमारे दूसरे नंबर से। जब हमने मिस कॉल्स देना शुरू किए, फिर उन्होंने भाई साहब ने वो फ़ोन उठाया एंड मैंने घबराती हुई आवाज़ में बोला, मैंने कहा आप कौन बोल रहे हैं, मेरा फ़ोन है ये, और ऐसे करके। तो उन्होंने मुझे बोला शांत हो जाइए मैडम, घबराइए मत, आपका बीपी हाई हो जाएगा। <laughs> सीरियसली मेरा हाई तो नहीं होता पर मेरा लो जरूर चला जाता, मैं हॉस्पिटलाइज हो जाती हूँ तो अगर ऐसा होता तो। तो लकीली उन्होंने मुझसे बोला कि आप घबराइए मत, आपका फ़ोन मेरे पास है और आपको ये मिल जाएगा। मैंने कहा मैं आती हूँ, आप बताइए कहाँ है। बोले नहीं मैं तो दादर हूँ। हाँ, मैंने कहा मिल चुका मेरा आज फ़ोन। मुझे लगा कि भाई अभी दादर पहुँच गया है, मैं कहाँ वसई में, वो कहाँ दादर में। अभी बहुत घबराहट हुई। बोला आप चिंता मत कीजिए, रात को दस बजे जब मैं आऊँगा तो मैं आपको आपका फ़ोन दे दूँगा। सुबह ग्यारह बजे से लेके रात के दस बजे तक का समय मेरा कैसे कटा है मैं ये जानती हूँ। मैंने उनको पूछा, मैंने कहा आपका नंबर दे दीजिए मुझे, तो उन्होंने तब तो नंबर नहीं दिया, फिर और घबराहट हो गई। थोड़ी देर बाद उन्होंने अपने नंबर से मुझे कॉल किया, मेरे दूसरे नंबर पे, जिस नंबर से मैंने वो फ़ोन पे फ़ोन लगाया था। तो फिर फ़ोन लगाया तो उन्होंने अपना नंबर दिया, मतलब मेरा ये नंबर है, आप सेव कर लो और आप चिंता मत करो बिल्कुल भी, आपको आपका फ़ोन शाम को मिल जाएगा जब मैं आऊँगा तब।
दिन भर घबराहट में घबराहट में निकला, क्योंकि देखो अचानक से ऐसा कैसा संयोग बना वो अलग चीज़ है, लेकिन आप ऐसा ट्रस्ट जो इश्यूज होते हैं ना, अभी कैसा ट्रस्ट ना, फ़ोन तो खो गया मेरा, किसी के हाथ में है मेरा फ़ोन, है ना, वो तो क्या करेगा, इसको फॉर्मेट कर देगा और यूज़ कर सकता है। एंड आजकल तो ऐसी टेक्निक्स भी है, फॉर्मेट करने की भी ज़रूरत नहीं है, अगर किसी गलत इंसान के हाथ में पड़ गया तो मेरा फ़ोन वो एज इट इज़ यूज़ कर सकता है, अनलेस मैं कोई कंप्लेन वम्प्लेन कर रहा हूँ। लेकिन मैंने भी अपने कान्हा जी से बोला, मैंने कहा जो होगा देखा जाएगा ना, मैं फॉर्म मैं अपने पासवर्ड चेंज कर रही हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। मैंने कहा जो होगा देखा जाएगा। मैं कान्हा जी को बोला, मैंने कहा कान्हा जी देख लेना, संभाल लेना। कान्हा जी ने संभाला, मतलब शुरुआत से सुबह से ही संभाल रखा है उन्होंने, ऐसा नहीं कि वो अभी संभाला उन्होंने मेरे कहने के बाद, वो शुरुआत से संभाल रखा उन्होंने। वो मोबाइल किसी गलत आदमी के हाथ में भी पड़ सकता था जो उसे यूज़ कर लेता, लेकिन वो पड़ा एक ऐसे सज्जन इंसान के हाथ में। उन्होंने मुझे शाम को दस बजे तो आए नहीं, फिर वो आए ग्यारह बजे, तो हम वहाँ वेट कर रहे थे उनका, वो आए, उन्होंने हम हमारा फ़ोन दिया एंड सीरियसली मिल गया फ़ोन। बट नॉर्मली ऐसे फ़ोन मिलते नहीं है कभी भी, क्योंकि अगर गलत हाथों में पड़ गया तो मिलना ही नहीं है कभी भी। तो बस ये ठाकुर जी की कृपा थी जो मुझे मेरा फ़ोन मिल गया। फ़ोन फ़ोन नहीं है, लाइफ होती है फ़ोन हर किसी की। मैं तो चलो पैसे कौड़ी का कोई हिसाब नहीं रखती अपने फ़ोन से, है ही नहीं मेरा तो ये फंडा, लेकिन मेरा यूट्यूब है, मेरा इंस्टाग्राम है, वही मेरी लाइफ है फिलहाल, राइट ना, वही मेरी लाइफ है। तो मेरे लिए मेरा फ़ोन मतलब मेरी लाइफ, और कुछ नहीं है मेरे फ़ोन में। मैं कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन कुछ भी नहीं है इस फ़ोन में, सिर्फ मैं वीडियो रिकॉर्ड करती हूँ, वीडियो अपलोड करती हूँ, यही है। बट वो मेरा काम है, तो मेरा काम तो किसी के हाथ में था ना। और फिर मैं कल कोई इंस्टाग्राम वीडियो अपलोड नहीं हुई, यूट्यूब पे कोई एक्टिविटी नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ, कुछ किया ही नहीं मैंने। कल कैसे करती, कर तो लेती, पासवर्ड थे मेरे पास, और फिर वो पासवर्ड चेंज करती, सब कुछ होता, वो नाटक हो जाता बहुत सारा कि इधर फिर वो करो। तो मैंने सब छोड़ दिया ठाकुर जी पे। मैंने कहा जब इतना संभाला है तो आगे भी संभाल लेंगे। तो ठाकुर जी ने जो है हमको हमारा फ़ोन दिला दिया। अब ये जो सज्जन थे, ये जो है ये कि दादर में कोई सुविधा शॉप, सुविधा सुपर स्टोर करके कोई है, तो वहाँ पे कैशियर हैं। थैंक यू भाई साहब, आपका बहुत बहुत थैंक यू. और बस भगवान जी की कृपा है जो एक सज्जन आदमी के हाथ में मेरा फ़ोन पड़ा, नहीं तो मिलना ही नहीं था। और बस यही है कि भैया भगवान पे थोड़ा विश्वास रखो, डगमगा जाता है, मेरा भी थोड़ा डगमगा रहा था, लेकिन दिन भर राम राम राधे राधे करके निकला है, कृष्ण कृष्ण करके, कि बस मेरा फ़ोन कैसे भी करके मुझे मिल जाए। और ये सिर्फ पहला इंसिडेंट नहीं है मेरी लाइफ का जब ठाकुर जी ने संभाला मुझे, ऐसे बहुत इंसिडेंट हुए हैं जब ठाकुर जी ने ना ऐसा, ऐसा आप कुएं में गिर रहे, गिर रहे हो और वहां से ऐसा निकल बाहर, ऐसे ठाकुर जी संभालते हैं मुझे, क्योंकि मेरा प्रॉब्लम क्या है, I trust everybody, I trust everybody. मेरा प्रॉब्लम है ये, मेरे को हो जाता है विश्वास हर किसी पे। मैंने वो भाई साहब को फ़ोन नहीं किया दिन में चार बार कि भाई साहब फ़ोन फ़ोन फ़ोन, मैं नहीं किया, उन्होंने ही मुझे फ़ोन किया। मतलब मैं फ़ोन भी करती तो क्या हो जाता है ना, क्योंकि अगर कोई चोर है तो वो तो आपको अपने नंबर से फ़ोन करेगा भी नहीं, गया तो गया आपका फ़ोन। तो अब भाई साहब ने मुझे फ़ोन किया तो फिर अब विश्वास करना पड़ता है ना। मैंने, उन्होंने मुझे सिर्फ सुबह बारह बजे फ़ोन किया, फिर शाम को उन्होंने मुझे नौ बजे फ़ोन किया कि मैं निकल लिया दादर से। फिर उन्होंने दस बजे, साढ़े दस बजे फ़ोन किया कि मैं नायगांव पहुंच गया हूँ, बस मैं आने ही वाला हूँ। तो उन्हीं के ऊपर विश्वास करके, बस भगवान जी के ऊपर विश्वास करके मैंने उनको एक भी कॉल मेरा गया नहीं, और कल किसी का फ़ोन मेरे फ़ोन पे आया भी नहीं, तो किसी को पता ही नहीं चला कि कल मेरा फ़ोन जो है मेरे हाथ में ही नहीं था, किसी अजनबी के हाथ में था। तो बस ये मेरे ठाकुर जी की लीला थी, जो कहते हैं कि भैया विश्वास रख, मैं हूं ना। तो हर जगह विश्वास रखो। ऑल्दो हमें कभी-कभी ट्रस्ट इश्यूज भगवान से भी हो जाते हैं कि भाई कब करोगे, कैसे करोगे, तो अब सबक तो दे ही देते हैं, हर बार देते हैं, ऐसा नहीं है, पर वो इंसान का दिमाग है, टेंशन तो होती है हर चीज़ की। लेकिन कल ये मेरे साथ हुआ वाकया है और ये सत्य घटना है कल की। और क्योंकि अगर कोई मेरा इंस्टाग्राम, अगर आप लोगों में से यूट्यूब पे से कोई फॉलो करता होगा तो उसको पता चल जाएगा कि कल एक्टिविटी ही नहीं हुई मेरे इंस्टाग्राम पे, कोई एक्टिविटी नहीं हुई। व्हाट्सएप भी मेरा सुबह साढ़े नौ बजे एक्टिव था, उसके बाद एक्टिव नहीं था। तो बस ये हुआ। थैंक यू भगवान, थैंक यू भाई साहब। तो और एक चीज़ सच में, मतलब देखो, जहाँ अच्छे लोग हैं वहाँ बुरे लोग भी हैं, जहाँ बुरे लोग हैं वहाँ अच्छे लोग भी हैं। मेरे, मेरे, मैंने, हमारे, हमें भी अगर, मुझे भी अगर किसी का मोबाइल मिलता तो मैं भी वापस ही करती। मैं तो किसी का कोई चीज़ एक रुपया भी नहीं रखती, एक भी रुपया नहीं रखती किसी का। मिल भी जाता है भगवान के मंदिर में, अगर कुछ मिल जाए तो भगवान के मंदिर में। तो ऐसी चीज़ें हैं। और ट्रेन में मुझे भी एक बार किसी लड़की का पर्स, मतलब वो निकल ली अपना पर्स और मोबाइल छोड़ के, हमारा भी ध्यान नहीं गया, थोड़ी देर बाद हमारा क्या ध्यान गया तो मैंने ट्रेन में एक लड़का बैठा था, उसको ना भाग के जा फटाफट देख के आ उसको, वो लड़की भूल गई है। तो हमारे साथ भी ऐसे वाक़ये हुए हैं, हम तो, हम भी वापस लौटा देते हैं। तो जो इंसान ईमानदार है वो कर देगा, जो इंसान ईमानदार नहीं है वो नहीं करेगा। अब ऐसा भी नहीं है कि अच्छे को अच्छे ही मिले, अच्छे को बुरे भी मिल जाते हैं, बट है भगवान की लीला, तो मिल गए अच्छे लोग। और आपसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको भी कभी भी किसी का भी फ़ोन, कोई चीज़ कभी मिल जाए ना, तो जैसे लोग हैं तो रिटर्न कर देंगे भाई। एक छोटी सी चीज़ आप अपने पास रख के या कोई भी अपने पास रख के क्या ही करेगा, है ना, उसका फल कुछ और मिलना ही है उसको। फिर अगर आपने किसी का बुरा करने का सोचा है तो आपका बुरा होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट। अगर आपने उसका ईमानदारी से अच्छा काम करने का सोचा है, अच्छी बात करने का सोचा है, बुरा नहीं करना, तो आपके साथ भी हमेशा अच्छा ही होगा। बस राधे राधे।